हेलो दोस्तों नमस्कार। आज हम लेके आए हैं आपको आज साइको का नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट, ठीक है, और काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा और जो बच्चे सी टेट दे चुके हैं उनके लिए भी क्या रहेगा आपको सबसे ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट, ठीक है। तो ध्यान से इसको देखते जाएंगे हम लोग, एक एक कर क्वेश्चन थोड़ा स्पीड से लगाएंगे, ज़्यादा क्वेश्चन है आज थोड़े, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, किसी शिक्षक को यदि यह लगता है कि उसका एक विद्यार्थी जो पहले विषय वस्तु को भली प्रकार सीख रहा था उसमें स्थिरता आ गई है, शिक्षक को उसे क्या करना चाहिए? यानी कि जो बच्चा है वो लगातार बहुत अच्छा पढ़ रहा था, लेकिन उसके बाद शिक्षक को ऐसा लग रहा है कि ये सही से नहीं पढ़ रहा है, तो शिक्षक को क्या करना चाहिए, ठीक है। इनका क्वेश्चन का कहने का मतलब है, पहला है, सीखने की प्रक्रिया की स्वाभाविक स्थिति मानना चाहिए, विषय की स्पष्टता से पढ़ाना चाहिए, विद्यार्थी को विद्यार्थी को प्रेरित करना चाहिए, या डी है उपचारात्मक शिक्षण करना चाहिए, ठीक है। तो इसमें से आपको राइट आंसर बताना है कि कौन सा सही है। तो इसका राइट आंसर कौन सा सही रहेगा आप ध्यान रखना, बताइए अपने आप ही सोच कर बताओ, दिमाग लगाओ। सीखने की प्रक्रिया की स्वाभाविकता स्थिति मानना चाहिए, यानी कि उसकी सीखने की स्वाभाविकता, तो ये वाला आपका क्या है, सही है, ठीक है, ध्यान रखना। इसे शिक्षक को इससे सीखने की प्रक्रिया की स्वाभाविक स्थिति को मानना चाहिए, तो ये इसका आपका क्या है, राइट आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं, यदि शिक्षक कक्षा में एक छात्र को समस्यात्मक बालक के रूप में पाता है तो उसे बच्चे को नज़रअंदाज कर देना चाहिए, बच्चे को परामर्श देना चाहिए, तत्काल घर वापस भेज देना चाहिए। इसमें से आप बताइए, आप भी एक शिक्षक बनेंगे जाके तो क्या करेंगे आप, इसमें राइट आंसर आपको कौन होगा? तो क्या करना चाहिए, बच्चे को परामर्श देना चाहिए, ठीक है, एडवाइस करना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं, डिसलेक्सिया में यह यह करने में कठिनाई होती है, व्यक्त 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 करने में, खड़े होने में, बोलने में या पढ़ने में। डिसलेक्सिया सभी जानते होंगे, पढ़ने से संबंधित है, बोलने से संबंधित है, किससे संबंधित है? तो आप इसका राइट आंसर बताएंगे कौन, पढ़ने से। नेक्स्ट बात करते हैं, समावेशी कक्षा में किस प्रकार का या के छात्र शामिल होते हैं? आ चुका है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा होगा ये आपसे पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर होगा बी, सामान्य और विशिष्ट छात्र, दोनों प्रकार के छात्रों को समावेशी शिक्षा में इंक्लूड किया जाता है। समावेशनीकरण की सफलता के लिए आवश्यक है क्षमता निर्माण का अभाव, अभिभावकों की भागीदारी का ना होना, अलगाव संवेदनशीलता। इसमें कौन सा आपका राइट आंसर रहेगा? तो कौन सा संवेदनशीलता आपका इसका राइट आंसर रहेगा, ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं, शैक्षिक सुधारों में प्रभावी विकेंद्रीकरण तभी संभव होगा। विकेंद्रीकरण क्या होगा? तभी संभव होगा। तो इस पर थोड़ा सा पूरा देख लेते हैं इसका क्या है ये। तो सुधारों में प्रभावी विकेंद्रीकरण तभी संभव होगा जब खंड व संकुल संदर्भ केंद्रों की भागीदारी बढ़ेगी, स्थानीय संदर्भ व्यक्ति उपलब्ध होंगे, अध्यापक के पास समाधान और प्रासंगिक सामग्री भी मौजूद होगी। तो इसमें से कौन से राइट आंसर आपके हैं, ठीक है, इसको आपको देखना है। तो इसका राइट आंसर आपका कौन रहेगा, ठीक है। देखिए पहला, जब खंड व संकुल संदर्भ केंद्रों की भागीदारी सही रहेगा, स्थानीय संदर्भ में व्यक्ति उपलब्ध होंगे ये भी सही रहेगा, अध्यापकों के पास संसाधन और प्रासंगिक सामग्री उपलब्ध होगी, तो ये तीनों सही हैं। तो इसका मतलब हुआ आपका राइट आंसर कौन होगा, डी वाला हो जाएगा। कौन हो जाएगा आपका, डी, ये वाला सही है, ध्यान रखना तीनों जरूरी हैं इसमें। एक छात्र पढ़ रहा है, उसका नाम लेकर किसी ने बुलाया, लेकिन उनमें से किस संवेदना द्वारा यह अपनी अनुक्रिया प्रकट करेगा, किसके द्वारा करेगा, दृश्य संवेदना द्वारा, स्पर्श संवेदना द्वारा, ध्वनि संवेदना द्वारा, प्रत्यक्षण संवेदना द्वारा, किसके द्वारा वो सुनेगा। तो आपको इस पता चल गई तो किसके द्वारा करेगा भाई, कोई आवाज़ मार रहा है तो वो किसके द्वारा सुनेगा, तो ध्वनि संवेदना के द्वारा सुनेगा। नेक्स्ट बात, इनमें से किनका नाम सृजन शास्त्र के पिता से जुड़ा हुआ है? इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान रखना। इनमें से कौन सा नाम सृजन शास्त्र के पिता से जुड़ा हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसका राइट आंसर कौन होगा, गाल्टन। किससे जुड़ा हुआ है, गाल्टन, सृजनात्मक शास्त्र से जुड़ा हुआ है। सृजनात्मक मौलिक परिणामों को व्यक्तित्व करने के लिए मानसिक प्रक्रिया है। सृजनात्मक मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है, ये कथन किसका है, ये पूछा गया है। तो इसमें आपका सही राइट आंसर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, तो आप बताएंगे कौन है ये, क्रो एवं क्रो। ये सृजनात्मक मौलिक परिणामों से अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है, ये कहा था, कथन किसका था, क्रो एंड क्रो का था, तो ठीक है, ध्यान रखना। मंद मंदित माना मंदित मान बालकों की शिक्षा हेतु कौन सा उपागमन उपयुक्त कहा जा सकता है? संदर्भ उपागमन, उच्च स्तरीय पाठ्यचर्चा, वैयक्तिक अनुदेशन या तुरण उपगमन। कौन सा? तुरण उपगमन। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ठीक है, तो इसका राइट आंसर कौन होगा? व्यक्तिगत अनुदेशन। ठीक है, ध्यान रखना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
सृजन समस्या समाधान की वह अवस्था है जिसमें व्यक्ति असंगत सूचनाओं पर ध्यान नहीं देता है, इसे क्या कहा जाता है, ये आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो इसका यहाँ से देख लेते हैं राइट आंसर कौन होगा ऑप्शन में। तो प्रबोधन, उद-, उद्भवन, आयोजन या अनुवाद। ठीक है, तो इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा आपका? बी रहेगा, उद्भवन। अगला है, निम्न, निम्न में से किस प्रश्न द्वारा सृजनात्मक चिंतन को सर्वाधिक अच्छे ढंग से अनुमानित किया जा सकता है? ठीक है, अनुमानित किया जा सकता है, तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा होगा? राइट आंसर, क्या आप उसका उत्तर बता सकते हैं? उसे कितने भिन्न तरीके में हल किया जा सकता है? इसे कौन बता सकता है? ये सही उत्तर बताएं। तो इनमें से कौन सा आपका राइट आंसर होगा, ये आपको पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर कौन होगा? इसे कितने विभिन्न तरीकों से हल किया जा सकता है, ये इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। संकलनात्मक परामर्श के जन्मदाता हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा, पूछा गया है कई बार क्वेश्चन, तो इसको आपको ध्यान रखना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो कौन हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। कौन हो जाएगा? ए, थर्न। डिसलेक्सिया संबंधित है, ये हम बता चुके हैं अभी आपको, तो आपको ये तो याद ही होगी। डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? तो पढ़ने संबंधी रोग से है, ये आपको हम बता चुके हैं। ब्रेल लिपि एवं टेप रिकॉर्डर किसके लिए शैक्षिक प्रावधानों के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं? तो इसका कौन सा सही होगा आपको ये तो याद ही होगा श्रवण वाले में, ब्रेल लिपि किसके लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी होती है, तो आप बता सकते हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका होगा दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए होगा, ये आपको ध्यान रखना है। सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ है, ये पूछा गया, मजबूत आवश्यकता, मजबूत आवश्यकता वाले बच्चे, एकांकी आवश्यकता वाले बच्चे, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे या मृदुल आवश्यकता वाले बच्चे। आपको इसमें से राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो कौन सा हो जाएगा? सी, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे। नेक्स्ट बात करते हैं, निम्न में से कौन सा परामर्श एक तत्व नहीं है? ठीक है, कौन सा तत्व नहीं है? साक्षरता, विश्वास, वित्तवृद्धि, संप्रेषण। तो आपको सही बताना है कौन सा नहीं है, तो इसका राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट बात करते हैं, पिछड़े बच्चों के लिए शैक्षिक लब्धि की आवश्यकता किसने दी? शैक्षिक लब्धि की अवधारणा किसने दी, ये आपको पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर कौन होगा? सिरिल वर्डन ने।
सृजनशीलता की पहचान हेतु किसने सृजनात्मक चिंतन परीक्षण का निर्माण किया था? ध्यान रखना, सृजनात्मक चिंतन परीक्षण का निर्माण किसने किया था, ये आपसे पूछा गया है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? टोरेंसन। किसने किया था? टोरेंसन ने किया था, ध्यान रखना। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका, पढ़ते समय सामान्य कक्षा में अध्यापक सर्वाधिक ध्यान किस मनोवैज्ञानिक तत्व पर देना चाहिए? किस मनोवैज्ञानिक तत्व पर देना चाहिए, ये आपसे पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा व्यक्तिगत भिन्नता पर ज़्यादा बल देना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं, मंद गति से सीखने वाले बालक को जागरूक होती है, ज़रूरत होती है अतिरिक्त सहायता की, विशेष सहायता की, किसी सहायता की नहीं या कुछ सहायता की नहीं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा अतिरिक्त सहायता की, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, निःशक्त बच्चों के लिए संकेत संकेतित शिक्षा है केंद्रीय प्रायोजित योजना का उद्देश्य में निःशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना, ये आपसे पूछा गया। तो कौन सा राइट आंसर होगा, इसकी चर्चा की गई है। तो कौन सा जाएगा? नियमित विद्यालयों। किसमें होगा? नियमित विद्यालयों। पांचवीं कक्षा के दृष्टिबाधित एसोसिएशन के विद्यालय, सॉरी, पांचवीं कक्षा के दृष्टिकोण विद्यार्थी कौन से संबंधित हैं? तो इसमें आपको देखना है कौन सा संबंधित है। तो पहला है वो हुआ कि सात कक्षा में समान रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और श्रव से सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध करानी चाहिए, कि सात कक्षा में विशेष व्यवहार करना चाहिए, को निचले स्तर पर कार्य की छूट मिलनी चाहिए, कि माता पिता सहायता द्वारा दैनिक कार्यों को सहायता प्रदान करनी चाहिए, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा आपका? तो आप बताएंगे इसका राइट आंसर रहेगा कौन? ए। नेक्स्ट बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी मानसिक मंदक की विशेषता नहीं है? कौन सी मानसिक मंदक की विशेषता नहीं है, ठीक है, ध्यान रखना। तो इसमें दिया हुआ बुद्धि लब्धि आईक्यू को 25 से 70 के साथ होना, धीमी गति से सीखने व दैहिक जीवन की क्रियाओं को ना कर पाना, वातावरण के साथ अनुकूलन में कठिनाई, अं-, अंतःवैयक्तिक साधनों पर कमजोर होना, ठीक है। तो कौन सा इसमें राइट आंसर होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन होगा? ठीक, तो इसका होगा डी, अंतःवैयक्तिक साधनों की कमजोरी का होना, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, कक्षा पाँच के न्यूनतम दृष्टिकोण वाले बच्चों को क्या चाहिए आपको? दृष्टिकोण बच्चों को, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आप बताएंगे कौन सा होगा? सी, कक्षा में सामान्य रूप से वार्तालाप करना चाहिए और ऑडियो सीडी के ढाले सहायता से प्रदान करना चाहिए, ठीक है। तो इसका ये क्या रहेगा आपका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, आपको अपनी कक्षा में दो मंद बच्चों को बिठाने के लिए बोला गया है, आप क्या करेंगे, ठीक है। तो आपको दिया हुआ है उन्हें अपने विद्यार्थियों के रूप में ग्रहण करने से इनकार करेंगे। प्रधानाध्यापक को उन्हें किसी और कक्षा में जो मंदबुद्धि बालकों के लिए विशेष रूप से चिन्हित हो में बैठाने के लिए बोलेंगे। ऐसे विद्यार्थी को सीखने के लिए तकनीकी सिखाएंगे, इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर इसमें होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर कौन सा है ये आपको पता होगा, सीटेट 2012 में ये क्वेश्चन आ चुका है। तो इसका राइट आंसर जो है वो आपको ध्यान से बताना है, अब तक आप लगा भी चुके होंगे शायद। तो इसका राइट आंसर कौन है? सी, विद्यार्थियों को सीखने की तकनीकी सीखें, मतलब कैसे उसको डील करा जाएगा, हैंडल किया जाएगा। जड़त्व बुद्धि वाले बालक का आईक्यू कितना होता है ये हम आपको लिखवा चुके हैं, तो आप तक टिक लगा चुके होंगे। तो 25 से क्या होता है वो कम होता है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात है, अधिक छात्र अधिकांश कार्य हाथों से करेगा तो छात्र में, तो छात्र में, ठीक है, ये आपसे पूछा गया क्या हो जाएगा, तो आत्मनिर्भरता पैदा होगी, है ना। वो अपने हाथों से जब कार्य करेगा तो उसमें क्या हो जाएगा, आत्मनिर्भरता पैदा हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। आंशिक दृष्टि दृष्टि दोष युक्त बालक का व्यवहार कैसा होता है, कैसा होता है, ठीक है, तो आप ध्यान रखना। वह पुस्तकों में आंखों के निकट लाकर पढ़ता है, वह शिक्षक के अक्षर स्पष्ट न देखने की शिकायत करता है, श्यामपट्ट पर लिखे हुए नोटबुक पर नहीं उतारता है, या ये सभी, ठीक है। तो उसमें कौन सा आपका राइट आंसर होगा, तो इसका राइट आंसर होगा कौन, उपयुक्त सभी, यानी कि डी। नेक्स्ट बात करते हैं, बुरी आदतों को सुधारा जा सकता है, ठीक है, बुरी आदतों को सुधारा जा सकता है डांट फटकार कर, दोषारोपण द्वारा, अनुबंधन द्वारा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। तो यह अनुबंधन द्वारा है ना, उससे अधिगम कराकर क्या कर सकते हैं हम लोग, उसके व्यवहार में परिवर्तन को ला सकते हैं, ठीक है। कोई तो कूटना लिख देगा, बोलो कूट डालो उनको, सही है भाई साहब, बिगड़ जाएगा और, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है। कम गति से सीखने वाले बच्चों की मुख्य विशेषता होती है, इनमें से किसी न किसी प्रकार की अक्षमता होती है जो उनके ज्ञानार्जन व शैक्षिक उपलब्धियों को प्रभावित करती है। उनमें कक्षा में समायोजन में कोई कठिनाई उत्पन्न नहीं होती है, उन्हें केवल गणित में कठिनाई होती है या उपयुक्त में से कोई नहीं, ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर कौन रहेगा आपका, ए, इनमें से किसी प्रकार की अक्षमता होती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। दृष्टि दोष से युक्त बच्चों की आकृतियों का ज्ञान देना चाहिए, मौखिक व्याख्यान द्वारा, त्रयामी आकृति के स्पर्श द्वारा, क्षेत्र भ्रमण द्वारा, ये उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी, त्रयामी आकृति के स्पर्श द्वारा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट बात होगी आपकी अगला क्वेश्चन, हाँ जी, देखिए, निम्न में से कौन सी इकाई का उपयोग सुनने की क्षमता की जांच हेतु किया जाता है? डेसीमीटर, डेसीबल, डेसीपाइन, डेसी बिंदु। इसमें से आपको बताना है कि कौन सा राइट है, ठीक है, इसमें से बताना है आपको कौन सा राइट है। डेसीमीटर है ना, तो हाँ, जो आपकी सुनने की क्षमता की जांच हेतु कराया जाता है वो कौन सी की जाती है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? डेसीबल, ठीक है, ये पढ़ा भी होगा आपने डेसीबल को, ठीक है। चलिए, किस प्रकार के बच्चे की शिक्षा हेतु तो संकेत भाषा का प्रयोग किया जाता है? दृष्टि दोष युक्त बच्चे, मूकर बाधिर बच्चे, मंदबुद्धि, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो कौन सा होगा? ठीक है, बी वाला, मूक बाधित बच्चे, ठीक है, ये वाला आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। अगली बात कर लेते हैं हम लोग, पिछड़े बालक ऐसे होते हैं, सीखने की गति धीमी, बुद्धि स्तर 80 से 90, मानसिक रूप से अस्वस्थ, असामाजिक व्यवहार, उपयुक्त सभी। तो आपको इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा? उपयुक्त सभी। कौन सा हो जाएगा? उपयुक्त सभी, ध्यान रखने इसको। नेक्स्ट लिखते हैं, जब एक नियोग बच्चा पहली बार विद्यालय जाता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? बच्चों को नियोग्यता के अनुसार उसे विशेष विद्यालय में भेजने का प्रस्ताव देना चाहिए, उसे अन्य विद्यार्थियों से अलग रखना चाहिए, सहकारी योजना विकसित करने के लिए बच्चे के माता-पिता के साथ चर्चा करनी चाहिए, प्रवेश परीक्षा लेनी चाहिए। आपको कौन सा इसमें सबसे उचित लग रहा है? ठीक है, तो आपका राइट आंसर कौन होगा इसका आपको ये बताना है, ठीक है, राइट आंसर कौन सा होगा? तो ये चल रहा था हमारा, प्रवेश परीक्षा लेनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है बच्चे की नियोक्ता के अनुसार उसे विशेष विद्यालय में भेजने का प्रस्ताव देना चाहिए, यही आपका राइट आंसर है। उनतालीस में देखिए, जब एक शिक्षिका दृष्टिबाधित विद्यार्थी की कक्षा के अन्य विद्यार्थी अन्य शिक्षा शिक्षार्थियों के साथ सामूहिक गतिविधियों के में शामिल करती है तो वह कक्षा के लिए सीखने हेतु बाधा उत्पन्न करेंगे, स्वाभाविक शिक्षा की भावना के अनुसार कार्य करेंगे, सभी विद्यार्थियों में दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के प्रति सहानुभूति विकसित हो जाएगी, दृष्टिबाधित शिक्षार्थियों पर संभव तनाव बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा होगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन होगा? बी, समावेशी शिक्षा की भावना के अनुसार कार्य करेगी, सही है। नेक्स्ट बात करते हैं, श्रवण ह्रास से ग्रसित बच्चे कक्षा में में किस में किस सबसे मुख्य नैश्य का सामना करते हैं? तो दूसरों के साथ संप्रेषण करना, सूचनाओं में बांटने में क्षमता, दूसरे विद्यार्थियों के साथ परीक्षा देने में अक्षमता, प्रस्तावित पाठ्यपुस्तक को पढ़ने की क्षमता, खेल कूद में भागीदारिता निभाने में सक्षमता। तो कौन सा इसका राइट आंसर होगा? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? दूसरों के साथ संप्रेषण करने तथा सूचनाओं को बांटने की अक्षमता होगी, ये ठीक है, ध्यान रखना, सही है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम लोग।
बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, आपके फंसे हुए हैं, काफ़ी सी टेट में भी आते हैं, यूपी टेट में भी आते हैं, डेट भी देखो आपको पड़ी हुई है, ठीक है, तो आप ध्यान रखना। एक शिक्षक की कक्षा में कुछ शारीरिक विकलांगता वाले बच्चे हैं, निम्न में से उनके लिए क्या कहना सबसे उचित होगा? तो इनमें से आपको बताना सबसे अच्छा कौन सा होगा। पहिया कुर्सी वाले बच्चे हॉल में जाने के लिए समावेश साथी बच्चों में मदद ले सकते हैं। शारीरिक रूप से असुविधाग्रस्त बच्चे कक्षा में ही कोई विकल्प गतिविधियां कर सकते हैं। मोहन खेल के मैदान में जाने के लिए आप अपनी बैसाखियों का प्रयोग क्यों नहीं करते? पोलियोग्रस्त बच्चे अब तक एक गाना प्रस्तुत करेंगे। कौन सी गतिविधि आप करवा सकते हो एक शिक्षित होने पर? तो थोड़ा सा दिमाग लगाइए, तो ये वाला हो सकता है आपका, ठीक है, सबसे उचित कथन ये वाला है। मोहन खेल के मैदान में जाने के लिए आप अपनी बैसाखियों का प्रयोग क्यों नहीं करते? क्योंकि इसमें आप ना उसको मोटिवेट कर रहे हो कि चलो आप, सही है, समझ में आ गया, ठीक है। सैरी वल्टर के अनुसार पिछड़े बालकों की बुद्धि लब्धि कितनी है? देखो किसके अनुसार पूछी गई है ना, सैरी सैरल वर्टर के अनुसार पिछड़े बालकों की बुद्धि लब्धि कितनी होती है, ये आपसे पूछा गया है। तो आप इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका पिचासी से कम, ठीक है, ये राइट आंसर है। अगली बात करते हैं, वाणी दोष नहीं है, इनमें से कौन सा वाणी दोष नहीं माना जाता है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, ध्यान रखना। वाणी दोष नहीं है, ध्वनि परिवर्तन और अस्पष्ट उच्चारण, धीमी या तेज गति से बोलना, हकलाना और तुतलाना, तीव्र अस्पष्ट वाणी, इसमें से कौन सा आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो इसका होगा धीमी व तेज गति से बोलना। धीमा बोलो मतलब थोड़ा धीरे, बीच बीच में गैपिंग होनी चाहिए और तेज गति से बोलना चाहिए। जिन बालकों की बुद्धि लब्धि है साधारणतः उन्हें मानसिक न्यूनतम ग्रस्त की श्रेणी में रखते हैं। कौन सा इसमें राइट आंसर होगा ये आपसे पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर कौन है? सत्तर से कम। कौन सा होगा? सत्तर से कम। किस अवस्था तक बालक की दृष्टि एवं श्रवण इंद्रियां पूर्ण विकसित हो चुकी होती हैं? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखना। किस अवस्था में बालक की दृष्टि श्रवण इंद्रियां, दृष्टि में देखने की इंद्रियां पूर्ण विकसित हो चुकी होती हैं, ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो कौन हो जाएगा? डी, अब प्रेरणा। कौन हो जाएगा? अब प्रेरणा। एक प्रतिभाशाली बालक की आप मदद कर सकते हैं, आप मदद कर सकते हैं उस पर अधिक ध्यान देकर, उस पर अधिक पुस्तकें देकर, उसे अधिक समय देकर, उसे संवर्धित अधिगम अनुभव देकर। कौन सा आपका इसमें राइट आंसर रहेगा ये आपको देखना है। तो इसका राइट आंसर कौन होगा? डी, उसे संवर्धित अनुभव देकर। नेक्स्ट, सृजनात्मक की विशेषता होती है, सृजनात्मक की विशेषता होती है कौन सा है? मौलिकता, प्रभावशीलता, लचीलापन और उपयुक्त सभी, इनमें से कोई सा भी हो सकता है। आपको राइट आंसर कौन सा लगाना है? तो उपयुक्त सभी सृजनात्मक की क्या होती हैं? विशेषता होती हैं। सृजनात्मक शिक्षार्थी वह है जो वह है जो ड्राइंग व पेंटिंग में बहुत विलक्षण है, बहुत बुद्धिमान है, परीक्षा में प्रत्येक बार अच्छे अंक प्राप्त करने के योग्य है, पार्सल चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा है। तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा होगा? तो इसका डी होगा, सबसे अच्छा चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा है, तो यही आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। निम्न में से कौन शिक्षार्थी सृजनात्मकता का पोषण करता है? सबसे अच्छा क्वेश्चन रहेगा, ध्यान रखना, ये आपसे पूछ लेता है कौन सा होगा। तो इसकी बात कर लेते हैं हम लोग। पहला दिया हुआ है आपको विद्या विद्यालय जीवन के प्रारंभ करने से उपलब्ध के साक्ष्यों पर बल देना, परीक्षा में अच्छे अंकों के लिए विद्यार्थियों की कोचिंग कराना, अच्छे शिक्षक शिक्षा के व्यवहारिक मूल्यों के लिए विद्यार्थी का शिक्षण, प्रत्येक शिक्षार्थी का अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करने का प्रश्न करने का असर उपलब्ध कराना। तो इसमें से कौन सा आपका राइट होगा, ये आपसे पूछा गया है। तो इसका डी वाला क्या है आपका राइट है। नेक्स्ट बात करते हैं, प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। अगर आप प्रतिभाशाली है इसका संकेत नहीं है, ये आपका कौन सा राइट आंसर है? अभिव्यक्ति में नवीनता, जिज्ञासा, सृजनात्मकता, विचार, दूसरों के साथ झगड़ना। तो इसमें कौन सा राइट आंसर रहेगा? डी। कौन संकेत नहीं है ना, तो दूसरों के साथ झगड़ना, ये आपका प्रतिभाशाली बच्चों का क्या है, इसमें एक गुण नहीं है, एक क्वालिटी नहीं है। प्रतिभाशाली होने का संकेत निम्न में से कौन सा नहीं है? ये भी देखो वही दे दिया गया। तो विचार में सृजनता, दूसरों से लड़ना, अभिव्यक्ति में अठूनापन या तो हाल कुत्ता हाल में मचाना। ठीक है, तो इसका राइट आंसर कौन होगा? बी। देखो अभी बता भी चुके हैं, यही वाला होगा आपका। नेक्स्ट देखते हैं, समस्या के अर्थ को रोकने की योग्यता, योग्यता वातावरण के दोष, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति जागरूकता विशेषता है, विशेषता है तो कौन सी है इसमें आपको बतानी है। तो देखिए इसमें आपको राइट आंसर प्रतिभाशाली बालकों के लिए है, सामान्य बालकों के लिए है, सृजनशील बालकों के लिए, उपयुक्त में से कोई सा नहीं। तो फटाफट कराते हैं, फटाफट काफ़ी है अभी क्वेश्चन, तो जल्दी कर लेते हैं उनको। देखिए तो इसमें कौन सा राइट आंसर होगा, तो आपको ध्यान रखना है, इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा प्रतिभाशाली बालकों के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, विशिष्ट बालकों के अंतर्गत निम्न में से कौन सा बालक आता है? तो ध्यान रखना विशिष्ट बालकों में कौन, पिछड़ा बालक, प्रतिभाशाली बालक, मंद बालक या उपयुक्त सभी। तो इसमें कौन सा आना चाहिए, आपको अब तक गैस लग चुका होगा, कौन होगा? सभी। ठीक है, ध्यान रखना। अगला, विशिष्ट बालक की शिक्षा हेतु शिक्षक को ध्यान देना चाहिए अपने पहनावे पर, अनुशासन पर, व्यक्ति आवश्यकताओं और समस्याओं पर या पाठ्यक्रम पर। इसमें से आपको राइट आंसर बताना है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ठीक है, सी, व्यक्तिगत आवश्यकताओं की समस्याओं पर, व्यक्तिगत समस्याओं पर ध्यान रखना है आपको।
नेक्स्ट, सृजन बालक में निम्न में से कौन सा गुण नहीं है, कौन सा गुण नहीं पाया जाता है? खोजपूर्ण प्रवृत्ति, अच्छी अंतर्दृष्टि, क्रियाशीलता, सीमित रुचियां, ठीक है, इनमें से आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर कौन हो जाएगा? डी, सीमित रुचियां, ठीक है। नेक्स्ट लिखिए, कक्षा में कुछ अति मेधावी हैं, आप उन्हें कैसे पढ़ाएंगे, उन्हें कैसे पढ़ाएंगे, ध्यान रखना ये, ठीक है। तो इसका कक्षा के बाद उच्च कक्षा के साथ समृद्धिकरण कार्यक्रम द्वारा जब चाहें, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? सी, तो समृद्ध और कार्यक्रम द्वारा। नेक्स्ट, अगली बात करते हैं हम लोग,
चलो तो अगर ले आवे तो बता दियो सवेरे। अगर चले आवे तो बता दियो खाना।
विशेष शिक्षण संबंधित है मेधावी छात्रों के लिए कक्षा से, कम योग्य छात्रों के लिए वैसे कार्यक्रम से, शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम से, पिछड़ी बुद्धि के छात्रों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम से, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो होगा आपका वो कौन सा होगा? बी हो जाएगा, कम योग्य छात्रों के लिए शैक्षिक कार्यक्रम के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं, यदि एक बच्चा सोलह को इकसठ लिखता है, यदि छः और डी के अंतर नहीं कर पाता है तो ये है दृष्टि दोष है, सीखने में असक्षम है, ठीक है, मानसिक दोष है या मानसिक क्षय है, इनमें से कौन सा आपका राइट आंसर रहेगा? तो इसका बी है, सीखने में क्या है वो असक्षम है। शारीरिक रूप से असक्षम बच्चों को समानता होता है डिस्केलिया, डिसलेक्सिया, ग्राफिया या डिफ्थेनिया, ठीक है। तो आपका राइट आंसर कौन सा होगा इसमें, ठीक है, ध्यान रखना है, तो सी होगा डिसग्राफिया। नेक्स्ट बात करते हैं, प्रतिभा, प्रतिभाशाली विद्यार्थी स्वभाव के अंतर्मुखी होते हैं, अपनी समस्याओं को दुष्पूर्णता नहीं कर पाते, अपने निर्णय में आत्मनिर्भर रहते हैं, शिक्षकों को स्वतंत्र होते हैं। तो इसका राइट आंसर कौन होगा? अपने निर्णयों पर आत्मनिर्भर रहते हैं, यही इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, प्रतिभाशाली बच्चों के संदर्भ में संवर्धन का अर्थ है, संवर्धन का अर्थ है, ये क्वेश्चन पूछा गया तो आपको ध्यान रखना है किससे संबंधन का अर्थ है, ध्यान रखना है। तो शैक्षणिक गतिविधियों का संपादन सर्वाधिक करना, शैक्षणिक गतिविधियों में संपादन की गति को बढ़ाना, ऐसे विद्यार्थियों को वर्तमान स्तर ग्रेड को छोड़कर अगले उच्च ग्रेड में उन्नति करना, आकलन की प्रक्रिया का प्रवर्धन करना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका जो होगा वो कौन सा हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधियां सर्वाधिक उपयुक्त हैं? तो पांच पाठों के अंतर में अभ्यासों को एक बार से हल करना, शिक्षक दिवस पर कक्षा को पढ़ाना, अभी हाल में हुए स्कूल बैच का प्रतिवेदन करना, दी गई संकल्पनाओं के आधार पर मौलिक नाटक लिखना, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन होगा आपका, ध्यान रखना है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो है ए, यानी कि पांच पाठों में अनंत अभ्यास के बार करना, ठीक है। नेक्स्ट, शारीरिक गतिविधि बुद्धि रखने की बच्चों की अंतिम अवस्था निम्न में से कौन सी हो सकती है? वाचक, राजनीतिक, सर्वशिक्त और कवि। तो इसका तिरसठ क्वेश्चन का जो आंसर है आपका वो कितना होगा ये आप बताइए। तो ये हो जाएगा आपका सी।
प्रतिभाशाली बच्चे, तो इसमें से आपको बताना है कौन सा राइट आंसर होगा। तो प्रतिभाशाली बच्चे समानता शरीर रूप से कमज़ोर होते हैं और सामाजिक अंतःक्रिया में अच्छे नहीं होते। समानता अपने बच्चों को पसंद नहीं करते हैं, बिना किसी की सहायता के अपने सामर्थ्य को पूर्ण विकसित करते हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपको देखना है, ठीक है, देखते चलते हैं। दूसरा, मानव के महत्वपूर्ण स्वतः और निर्वास करते हैं, तो इसमें से आपका कौन सा राइट आंसर होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा वो होगा डी, ठीक है, कौन सा होगा, डी, मानव के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है, स्वतः है इसके लिए, ये वाला तो आपका डी रहेगा। प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों को ऐसे संयोग की आवश्यकता होती है समानता विद्यालय द्वारा ऊपर कराया जाए। शिक्षक के बिना अपने अध्ययन व्यवस्थित कर लेते हैं, अन्य विद्यार्थियों के लिए अच्छे विद्यार्थी हो सकते हैं, अधिगम निरयोग्य नहीं हो सकते। तो इसमें से कौन सा आपका राइट आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ए होगा, ठीक है। क्या होगा इसका राइट आंसर, ए, ठीक है। ऐसे संयोग और आवश्यकताओं को क्या करते हैं, सहयोग करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, के कारण प्रतिभाशाली होते हैं, अनुवांशिक रचना के वातावरणीय प्रेरणा, ए और बी का समायोजन, मनोसामाजिक कारकों के कारण, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन हो जाएगा आपका, ए और बी दोनों होंगे, ध्यान रखना है। बुद्धि एवं सृजनात्मक में किसका किस प्रकार का सहसंबंध पाया जाता है, ठीक है, ये भी आपका क्वेश्चन आ चुका है, देखो यूपी टेट में, ठीक है, ध्यान रखना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा धनात्मक। नेक्स्ट, एक प्रतिभाशाली विद्यार्थी है बहिर्मुखी, बहुत परिश्रमी, अभिसारी चिंतक, अपसारी चिंतक। तो कौन सा आपका राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखना। तो इसका राइट आंसर होगा अपसारी चिंतक। नेक्स्ट देखते हैं, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शिक्षा कराई जानी चाहिए। तो इसका राइट आंसर कौन हो जाएगा आपका, विशेष विद्यालयों में विशेष अन्य समस्या और ये वाला, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा, ठीक है, तो इसका होगा सी, समान बच्चों के साथ। निम्न में से कौन सा संकेत बच्चों में बातचीत समस्या सूचित नहीं कर पाता है, ठीक है। दिशा निर्देशक के अनुसरण में सामान्य उदासीन, ठोकर खाने पर भय, दूरी मापने का असमर्थता होती है। तो कौन सा इसका राइट आंसर होगा, दिशा निर्देशक के अनुकरण द्वारा। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को के लिए निम्न में से कौन सी वे अधिक उपयुक्ति होती है, ठीक है, कौन सी उपयोग होती है, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो ये आपको दिया हुआ है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ने के लिए किस निम्न में से कौन सी व्यूह रचना अधिक उपयोगी होती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसमें से क्वेश्चन पढ़ना है हम लोग। अधिकतम बच्चों को सम्मिलित करते हुए देखकर कक्षा में चर्चा करना, विद्यार्थियों को सम्मिलित करते हुए अध्यापक द्वारा निर्देशन, सहकारी अधिगम तथा पीयर ट्यूटरिंग, सहपाठियों द्वारा अनुशिक्षण, अध्यापक के लिए योग्यता आधारित सामूहिकरण, ठीक है। तो इनमें से आपको राइट आंसर बताना है कि कौन सा होगा। तो इसका सी जो है वो आपका क्या है, राइट आंसर है। सी जो है वो क्या आपका राइट आंसर है, ठीक है, ध्यान रखना।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, शारीरिक नियोग्यता फिजिकल हैंडीकैप वाले व्यक्ति के लिए निम्न में से कौन सा युक्त रक्षा तंत्र में सबसे संतोषजनक होगा? तो पहला आपको दे रखा है तात्मीकरण, विवेकीकरण, अतिकल्पना, उपयुक्त में से कौन सा आपको ध्यान रखना है। तो इसका राइट आंसर जो होगा उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है, ध्यान रखना। अगली बात करते हैं, विशेष रूप से जरूरतमंद बच्चों की शिक्षा का प्रबंध होना चाहिए दूसरे सामान्य बच्चों के साथ, विशेष विद्यालयों में विशेष बच्चों के साथ विकसित विधियों द्वारा, विशेष विद्यालयों में विशेष विद्यालयों में विशेष शिक्षकों द्वारा। कौन सा आपका इसमें राइट आंसर रहेगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा दूसरे समान बच्चों के लिए, ठीक है। नेक्स्ट, समावेशी शिक्षा। समावेशी शिक्षा कक्षा में विद्या विविधता का उत्सव मनाती है, दाखिले संबंधी कठोर प्रक्रियाओं को बढ़ावा देती है, तथ्यों की शिक्षा से संबंधित है, हाँ, हाशिया पर स्थित वर्गों में शिक्षकों को सम्मिलित करने में संबंधित है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो कौन सा होगा ये आपसे पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर कौन होगा? कक्षा में विविधता का उत्सव मनाती है, ठीक है। अगले लिखिए, समावेशी शिक्षा शिक्षा उस विद्यालय विद्यालय व्यवस्था की ओर संकेत करती है जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को विशिष्ट विद्यालयों के माध्यम से शिक्षा देने को उत्साहित करती है, केवल बालिक बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने की आवश्यकता पर बल देती है जो सभी निर्योग बच्चों को शामिल करती है। तो आपका राइट आंसर कौन सा होगा? और एक और है, सॉरी, इनके जो कि शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, भविष्य और आंतरिक स्थितियों के ध्यान पर बगैर बच्चों के ध्यान देती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा होगा ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा, ठीक है, तो ए हो जाएगा। एक समावेशी कक्ष समावेशी कक्षा वह है जहां तब तक आकलन की पुनरावृत्ति रहती है जब तक कि प्रत्येक अधिकर अधिगमकर्ता न्यूनतम श्रेणी पत्र न ले। विद्यार्थी पर भार कम करने के लिए अध्यापक केवल अनुवादित पुस्तकों को ही पढ़ते हैं। समस्याओं का अधिगम समस्या के दृष्टिकोण से है, अध्यापक द्वारा होगा, ठीक है। तो यह वाला इसमें राइट आंसर आपसे पूछा गया कि राइट आंसर कौन सा होगा। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो कौन सा हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा, ठीक है। अगला देख लेते हैं, एक समावेशी विद्यालय के अतिरिक्त निम्न में सभी प्रश्नों पर मनन कर, करना पड़ता है, ठीक है। तो आपका इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा, मनन करना पड़ता है। पहला है, क्या हम विशेष बालकों को बेहतर देखभाल उपलब्ध करने के लिए प्रेरित उचित तरीकों से उन्हें सामान्य से अलग कर सकते हैं? क्या हम शिक्षार्थियों को विविध आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए युक्ति अपनाते हैं? क्या हम विश्वास करते हैं कि सभी शिक्षार्थी सीख लेते हैं? क्या हम अधिगम योग प्रवेश की योजना बनाने और उसे प्रदान करने के लिए सामूहिक में कार्य करते हैं? तो इसमें राइट आंसर कौन सा, तो आपको ध्यान रखना है, इसका जो राइट आंसर रहता है वो आपका ध्यान लगाइए तो कौन सा होगा आपका पहला, क्या हम विशेष बालकों से अलग कर सकते हैं, ठीक है।
तो उसके बाद अगली बात कर लेते हैं, समावेशी विद्यालय में योजना के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो बताना है आपको कौन सा कथन जो है वो गलत है। समानता की भावना का विकास करना, धनात्मक आत्मसम्मान का विकास करना, विशेष आवश्यकता वाले विद्यार्थियों में से आत्महीनता की भावना विकास करना, विशेष बालकों के लिए नैतिक आचरण को उठाना। तो इसका राइट आंसर कौन रहेगा? सी, विशेष आवश्यकता वाले विद्यार्थियों में आत्महीनता की भावना का विकास करना। एक समावेशी कक्षा वह है, एक समावेशी शिक्षा वह है, तो कौन सी है? वह तब तक आकलन की पुनरावृत्ति होती है रहती है जब तक कि प्रत्येक अधिगमकर्ता न्यूनतम श्रेणी प्राप्त ना कर ले। विद्यार्थी का भार कम करने के लिए अध्यापक केवल अनुमोदित पुस्तकों का ही पढ़ते हैं। समस्या का अधिगम समाधान संभव दृष्टिकोण बच्चों के लिए भागीदारी रखता है। अध्यापक प्रत्येक अधिगमकर्ता के लिए वैधानिक पूर्ण समर्थन अधिगम की भावना प्रकट करते हैं। तो इसमें आपको राइट आंसर बताना है कि कौन सा होगा, तो डी जो है उसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, एक समावेशी शिक्षा विद्यालय है, शिक्षार्थियों में परवाह किए बिना सभी के अधिगम परिणामों को सुधारने के लिए प्रतिबंधित होना, शिक्षार्थियों के माध्यम से अंतर करता है और विशेष रूप से सक्षम बच्चों के लिए कम चुनौतीपूर्ण उपलब्धि लक्ष्य निर्धारित करता है। विशेष रूप से योग्य विद्यार्थियों के अधिगम परिणामों को सुधारने के लिए विशिष्ट रूप से प्रेरित करता है। शिक्षार्थियों को निर्योग्यता के अनुसार उनकी सीखने की आवश्यकताओं को निर्धारित करता है। तो इसमें कौन सा आपका राइट आंसर रहेगा ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो ए है, ठीक है, कौन सा है? ए, ठीक है। और ठीक है, इसी के साथ हमारा जो वीडियो कंप्लीट होता है। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो आप अपने दोस्तों को शेयर करें, हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करना ना भूला करें, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज के लिए हम इतना रखेंगे, कल फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट।